हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज की एक बहुत बड़ी न्यूज़ है और वो न्यूज़ China से जुड़ी हुई है। जी हाँ, WTA यानी Womens_Tennis_Association, उसने क्या है, suspends all events in China. China में होने वाले अपने tennis के जितने भी गेम्स थे, जितने भी इवेंट्स थे, वो कैंसिल कर दिए हैं, सस्पेंड कर दिए हैं। वजह क्या है? ओवर Peng Shuai's कंसर्न। देखिए, Peng Shuai कौन है, ये कंसर्न क्या है, ये सब चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये वीडियो बहुत ही रोचक और जानकारी पूर्वक होने वाली है। हालांकि China ने इसका ये कहते हुए विरोध किया है कि ये क्या है, खेल का राजनीतिकरण हो रहा है। तो देखिए, इस वीडियो में आखिर ऐसा क्या है कि WTA को China जैसे इतने मजबूत देश के खिलाफ इतना बड़ा कदम उठाना पड़ा। देखिए, ये कदम बहुत बड़ा है और अभी जब फरवरी में आप देखेंगे कि China में ओलंपिक होने वाले हैं, तो उससे पहले ये मूव एक बहुत ही घातक China के लिए और मैं कहूँ कि China की इकोनॉमी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो देखिए, इस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें हैं वो सब हम बड़े आराम से बारी-बारी से देखेंगे कि Peng Shuai कौन है, क्या कंसर्न्स है, वो कहाँ चली गई हैं और WTA ने ऐसा जो स्टेप है ये क्यों लिया है। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। The Women's Tennis Association यानी WTA has taken the unprecedented step of immediately suspending all its events in China, citing the failure of the authorities to take up Chinese star Peng Shuai's allegations of sexual abuse by a former senior Communist Party leader. देखिए कहानी क्या है, आखिर ऐसा लिया क्यों गया। Chinese स्टार, ये स्टार का मतलब ये नहीं है कि कोई एक्ट्रेस है वहाँ की। देखिए, ये एक tennis की बहुत बड़ी स्टार है और मैं इनके बारे में बताऊंगा अभी जस्ट नेक्स्ट स्टेप में आपको। तो उन्होंने क्या है, वहाँ पे जो फॉर्मर उपराष्ट्रपति हुआ करते थे, तो उनके खिलाफ सेक्सुअल अब्यूज़ का केस कह सकते हैं, एलिगेशंस लगाए थे। तब से चल ले के आज तक वो उनका जो पब्लिक अपीयरेंस है बहुत काफ़ी कम है और काफ़ी चिंता जताई जा रही है। कोई कह रहा है कि वो है भी नहीं, कुछ नहीं पता सेफ है या अनसेफ है, तो काफ़ी अनसर्टेनिटी चल रही थी काफ़ी दिनों से। तो देखिए, WTA ने भी अपनी तरफ से उनसे कुछ क्लैरिफिकेशन मांगा था कि भाई उनका क्या है, उनकी एलिगेशंस हैं, उसके खिलाफ क्या आप काम कर रहे हैं, क्या प्रूफ्स हैं। तो वो सब चीज़ों में क्या है, China देने में सफल नहीं रहा। तो ये स्टेप उस वजह से लिया गया है। अब हम जानते हैं कि ये Peng Shuai जिनके बारे में बात की जा रही है, ये हैं कौन। तो देखिए, ये चेहरा मेरे ख्याल से आप सभी लोग इस चेहरे से वाकिफ़ जरूर होंगे। जो भी स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड है और स्पेशली tennis में, उसको तो ज़रूर पता होगा।
अब ये हैं कौन? तो देखिए ये two time grand slam doubles champion है, यानी ग्रैंड स्लैम जो डबल चैंपियन है उसमें दो बार ये विजेता रही हैं, Wimbledon 2013 में और French Open 2014 में। And one of the China's top tennis players from Hunan in Central Asia, the 35 year old made history. 2014 में उन्होंने हिस्ट्री क्रिएट कर दी थी when she became the first Chinese player, male और female, पहली Chinese player थी ये, या China की तरफ से कोई भी ऐसा मेल या female में ऐसा था जो world number 1 double ranking में आई थी, तो वो थी यहाँ पर आप देख सकते हैं Peng Shuai. तो देखिए इनकी एलिगेशंस क्या थी। Peng Shuai had posted a message on November 2। देखिए 2 नवंबर 2021 को उन्होंने एक Chinese social media है जो आपको पता होगा वीबो है वहाँ का वीबो, तो उस वीबो पे उन्होंने कुछ एक मैसेज किया revealing she had been sexually assaulted by former vice premier Zhang Gaoli 10 years ago. यानी अब वो 35 इयर्स की हैं, जब वो 25 साल की थी, 10 साल पहले, तो वहाँ के उप प्रधानमंत्री वाइस प्रीमियर जिनका नाम झांग गाओली है, उन्होंने उनके खिलाफ सेक्सुअली असॉल्ट किया था, यानी उनके साथ रेप किया था। And then subsequently began a years long affair with him, और फिर काफ़ी दिनों तक ये अफेयर्स चला, काफ़ी सालों तक कह सकते हैं आप। The message was deleted by the censors within half an hour of being posted. जैसे ही ये मैसेज पोस्ट किया गया, आधे घंटे घंटे के अंदर उसको वहाँ से डिलीट कर दिया गया। And was followed by extensive censorship effort aimed at removing all information about the case, और जो भी ऐसे केस से जुड़ी हुई जानकारियाँ थी उनको वहाँ से हटा दिया गया। Chinese censors wiped out any mention of the accusation online and blocked her Weibo account from search result. और सर्च रिजल्ट, सर्च रिजल्ट से उनका वीबो अकाउंट जो था वो भी डिलीट कर दिया गया, ब्लॉक कर दिया गया। उन्होंने लिखा क्या था उस पोस्ट में जो डिलीट किया जा चुका है? I know that to you vice minister Zhang Gaoli, a person of high status and power, you have said you are not afraid. With your intelligence you are certainly will deny it, or you can even use it against me. You can dismiss it without a care, even if I am destroying myself, like throwing an egg against a rock or moth flying into a flame. I will still speak out of the truth about us. तो देखिए उन्होंने ये बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं कड़े शब्दों में यहाँ पे बोला था।
कि मुझे पता है कि इससे मेरा ही नुकसान है, even I am destroy myself, यदि मैं अपना आप को डिस्ट्रॉय भी करूं, जैसे आप एक पत्थर में अंडा दे के मारो, या कह सकते हैं जो छोटा सा कीड़ा होता है जो आग की तरफ जाता है और वो मरना होता है उसको, उस टाइप से, लेकिन मैं फिर भी सत्य को बोलूँगी क्योंकि आपको लगता है कि आप डरते नहीं हैं, आपकी इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा है, इन सब बातों के चलते आप इसको डिसमिस कर देंगे जो मैं बोल रही हूँ, बट मैं फिर भी ये बात आपके सामने, दुनिया के सामने लाना चाहती हूँ। Peng dropped out of public view after raising the allegations. तो जैसे ही एलिगेशंस लगी तो उसके बाद जो पब्लिक अपीयरेंस है Peng का वो कह सकते हैं काफ़ी रेयर हो गया। बीच में एक आध बार जो चाइनीज़, अ, की तरफ से कोई वीडियोस डाली गई थी उसमें उनको एक या दो जगह कहीं देखा गया है, बट फाइनली हम कह सकते हैं कि उनका अपीयरेंस काफ़ी कम है और काफ़ी प्रेशराइज वो है। WTA decision, अब WTA ने डिसीजन क्या लिया? देखिए WTA के चेयरमैन हैं Steve Simon, said he was announcing the immediate suspension of all WTA tournaments in China, including Hong Kong. In good conscience, I don't see how I can ask our athletes to compete there when Peng Shuai is not allowed to communicate freely and has seemingly been pressurized, pressured to contradict her allegations of sexual assault. तो उन्होंने कहा, देखिए हम कैसे अपने एथलीट्स को बोलें वहाँ जाने के लिए, या हमारे एथलीट्स कैसे वहाँ जाएं जहाँ पर एक वुमेन को, एक स्टार को, tennis प्लेयर को कम फ्रीली कम्युनिकेट करना नहीं दिया जा रहा है और प्रेशर बनाया जा रहा है कि आप अपने एलिगेशंस को वापस लो। Given the current states of affairs, I am also greatly concerned about the risk that all of our players and staff could face if we were to hold events in China. और अगर हम China में 2022 में कोई इवेंट होल्ड करते हैं तो मुझे काफ़ी कंसर्न है कि जो हमारे प्लेयर्स या स्टाफ है उनकी सेफ्टी से रिगार्डिंग भी काफ़ी कंसर्न हमें है। He said, very much regret it has come to the point and the tennis communities in China. देखिए जो China में tennis कम्युनिटीज़ हैं उनको काफ़ी नुकसान होगा, हमें उसका दुख है। And Hong Kong are full of great people with whom we have worked for many years, जिसमें हमने काफ़ी सालों तक साथ में काम किया है। However he added, unless China takes the step we have asked for, we can not put our players and staff at risk. देखिए जो स्टेप हमने China को लेने को कहा है, अगर वो नहीं लेती है तो हम अपने प्लेयर्स को रिस्क में नहीं डाल सकते हैं। China's leaders have left the WTA with no choice. China के जो लीडर्स हैं उन्होंने WTA के पास कोई चॉइस नहीं छोड़ी except suspension. WTA has asserted that Peng has not been allowed to communicate freely and has been pressured to contradict her allegations of sexual assault.
अब देखिए उन्होंने और if powerful people can suppress the voices of women and sweep allegations of sexual assault under the rug, then the basis of W W T A का बेसिस क्या है? देखिए जो W T A women's tennis association, उसका बेसिस है इक्वलिटी फॉर वुमेन। और जब वहाँ पे इक्वलिटी फॉर वुमेन ही नहीं है तो वहाँ पे खेल करके क्या करें? Would suffer an immense setback, the Hong Kong based South China Morning Post quoted the statement as saying. तो देखिए ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है। I will not and can not let that happen to the WTA and its players. Peng's disappearance sparked a wave of concern. जैसे ही यहाँ से देखते हैं कि भाई काफ़ी न्यूज़पेपर्स की ये हेडलाइंस थी, मेन हेडलाइंस थी कि china की जो मेन खिलाड़ी है वो लापता हो गई है, गायब हो गई है। तो देखिए एक बहुत बड़ा यहाँ पे कह सकते हैं स्पार्क क्रिएट हुआ, including United Nations, United Nations, EU, Britain foreign office, इन सब ने, यूएनएचआरसी, सबने इसके खिलाफ जो है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बात कही थी यहाँ पर। Some of the world top tennis players are speaking out about the hashtags WhereIsPengShuai. तो उसमें Naomi Osaka, Serena Williams, Novak जोकोविच, Billie Jean King and Chris Evert are among those expressing shock and calling for her allegations to be investigated, क्योंकि उसकी जो भी एलिगेशंस हैं उनकी जांच होनी चाहिए। tennis in China, अब देखिए china को इससे कितना लॉस हो सकता है ये देखिए आप कह सकते हैं। देखिए china में जो है tennis का एक बहुत ज़्यादा क्रेज़ है और काफ़ी वहाँ पे स्टेडियम्स एंड उस पर काफ़ी डेवलपमेंट, डेवलपमेंट पे पैसा खर्च हुआ है। तो tennis in China is big big business with the WTA commitments alone amounting to about 1 billion US dollar. देखिए 1 बिलियन यूएस डॉलर का WTA का ही कमिटमेंट है। The WTA also has its Asia Pacific headquarters based in Beijing and the WTA has a 10 years deal with China to host the WTA finals in the southern Chinese city of Shenzhen. तो देखिए वहाँ पर 10 साल के लिए जो WTA के फाइनल्स होने वाले थे, china का हेड को कह सकते हैं उसको होस्ट करने वाला था। तो ये एक china के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है, बहुत बड़ा धक्का है। और देखिए इससे एक यहाँ पे और कुछ हिंट लगाया जा सकता है। अब देखते हैं आईओसी क्या करता है, Indian Olympic International Olympic Committee. The controversy could also impact the upcoming 2022 Beijing Winter Olympics which kick off on February 4। देखिए जो 4 फरवरी से आपके 2022 में बीजिंग विंटर ओलंपिक्स होने वाले हैं, इस Contraversy का उस पर कितना बड़ा इफेक्ट होगा ये तो टाइम ही बताएगा। हो सकता है आईओसी भी अपनी तरफ से कुछ मूव ले या china कुछ ऐसा प्रूफ दे या कुछ ऐसी एलिगेशंस के खिलाफ जांच बैठाए, तब जाके इसका कुछ रिजल्ट निकल सकता है। अदरवाइज आज की डेट में अगर मैं कहूँ तो china के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है और उन सभी प्लेयर्स के लिए जो इनके लिए Peng Shuai के लिए हैशटैग्स मूवमेंट चला रहे हैं कि काश वो निकल के सामने आए जो वो चाह रहे हैं, अदरवाइज़ ये एक बहुत बड़ा खेल के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।